बट सोचने की बात है भाई, लाओस में पंचर लगवाने के लिए पचास हजार देने पड़ रहे हैं, सोचो। सौ किलोमीटर के लिए तीन घंटे दिखा रहा है, मतलब कि पैंतीस की एवरेज स्पीड भाई। जो लुआंग प्रबांग इतना बड़ा शहर है इनका, वहाँ पे भी नहीं थे कोई ट्रैफिक सिग्नल, पुलिस नहीं थी कोई। मुझे तो लग रहा है इन्होंने अपनी सड़कें भगवान भरोसे छोड़ दी है कि जो होगा देखा जाएगा। भाई जेसीबी की खुदाई देख लो, ओए होए होए होए, साढ़े छह की एवरेज दे रही है आज अपनी गाड़ी, इतनी बुरे हाल है यहाँ पे सोचो। तो अब जल्दी जल्दी बस डीजल का स्टेशन मिल जाए भाई, ताकि फुल करवा ले टंकी, वरना तो ये वीरान में फंस जाएंगे भाई, बिल्कुल खत्म होने वाला है। अब ऐसे वीराने में भाई मिल तो गया फ्यूल स्टेशन, बट रेट देखो 22,500 का एक लीटर भाई, इमेजिन कर पा रहे हो आप, बाईस हजार पाँच सौ का एक लीटर। अभी फुल टंकी होने में तो कई लाख लग जाएंगे हमारे यहाँ लाओस में भाई साहब। दस लाख का डीजल आया 44 लीटर, ओए होए होए, क्रेजी भाई क्रेजी। भाई गाड़ी में ना इस टायर की बड़ी समस्या हो रही है, पंचर है इसमें बिल्कुल बारीक सा कि हवा हम भरते हैं ना तो एक दो दिन बाद फिर कम हो जाती है, मतलब इंस्टेंटली नहीं हो रही, तो कोई जरा सा ही पंचर होगा। और हम गए थे अभी परसों इसका रिपेयर करवाने, लेकिन लुआंग प्रबांग में भाई पंचर वाला मिल ही नहीं रहा था, क्योंकि शायद पांच बज गए थे शाम के, और पांच बजे यहाँ सब बंद कर देते हैं इसलिए। तो अभी हम जल्दी जा रहे हैं, दो बजे है दोपहर के, दो ढाई, तो फटाफट से पंचर लगवा लेते हैं। आज रेस्ट ले रखा है मैंने पूरा दिन, घर के बहुत सारे काम थे कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड, तो पूरा दिन आज फोन कॉल वीडियो कॉल ही बचता। तो मैंने कहा कि ट्रैवल ना करके होटल में ही पड़े रहते और फोन वोन जो है आज हिसाब किताब निपटा देंगे, ताकि अगले आने वाले पाँच दस दिन फिर टेंशन फ्री घूम सके। तो बट खाना तो खाना ही था, तो मैं सोहन को छोड़ूंगा इंडियन रेस्टोरेंट, ये पैक करवाएगा खाना, और इतने में जाके पंचर लगवाऊंगा। जैसे ही पंचर लग जाएगा इसको पिक करके वापस होटल आ जाएंगे। बाहर कहीं नहीं जा रहे घूमने, कल सीधा निकलेंगे लुआंग प्रबांग से अगला शहर भाई, पार्टी प्लेस है, बड़ी मस्ती, तो इसी व्लॉग में देखोगे आप वो। चलो जी चलो, गूगल मैप पे लगाते हैं कोई पंचर वाला जो खुला हो, और जल्दी जल्दी पंचर लगवा लेते हैं। ये भाई सामने मिल तो गई है दुकान, टायरों की है, तो होपफुली ये पंचर भी लगा दे, इन्हीं के पास ले चलते हैं, लेट्स गो। चलो जी चलो, हाँ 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 हाँ, टायर भी सारे रख रखे हैं इन्होंने, देखना अपने का तो पंचर हो जाए, पंचर हो जाए नहीं मतलब पंचर रिपेयर हो जाए। और दूसरी चीज पंचर नहीं भी होता तो भाई मैं इनसे कहूंगा मेरा टायर बदल दो, स्टेपनी वाला लगा दो यहाँ पे और ये वाला लगा दो स्टेपनी पे, बहुत हो गया क्योंकि अब दुकान नहीं मिल रही ना। तो भाई उस दुकान पे भी नहीं हो पाया, बस उसके जस्ट सामने एक और दुकान थी ये वाली, यहाँ पे पंचर लग जाएगा फाइनली। ये मांग रहे हैं भाई चालीस हजार की यहाँ के, मोटा मोटा लगा लो डेढ़ सौ दो सौ रुपए, तो ठीक है भाई रिपेयर हो जाए बढ़िया। हाँ, और इनको समझ नहीं आ रहा था कि क्या करवाना है, फिर मैंने गूगल पे फोटो निकाल के दिखाई कि पंचर लगवाना है इसमें, तब जाके समझ आया। ट्रांसलेट भी मैं कर रहा था, इनको समझ ही नहीं आ रहा, टायर रिपेयर बोल के देख लिया, टायर पंचर बोल के देख लिया, बट फिर फोटो दिखाई तो समझ गए। अब ये शायद से टायर को निकालेंगे और जहां भी भाई पंचर होगा छोटा मोटा वो डन हो जाएगा, फिर अपना सीन सेट है। क्योंकि जो अगली सिटी है ना यहाँ से भाई वो लगभग दो सौ ढाई सौ किलोमीटर है, तो हम नहीं चाहते रास्ते में दिक्कत आए कुछ भी। लो जी जैक आ चुका है गाड़ी उठाने के लिए और फिर टायर निकल जाएगा।
तो जी लो फाइनली पंचर मिल गया है, ये देखो कुछ इस तरह की कुछ अजीब सी कील ही घुसी हुई है भाई। आ रही है ना आवाज, सुनो। चलो जी वेरी गुड, देख लेते हैं और भी हो, एक ही है, हाँ एक ही है, चलो बढ़िया है, लेट्स गो। गुनहगार मिल ही गया, अब उसको हमने पकड़ लिया है, पहले उसको निकालेंगे फिर उसको हम जेल करेंगे। यहाँ देखते हैं पंचर अंदर से लगाएंगे या बाहर से लगाएंगे। नेपाल में तो अंदर से लगाया था और टर्की में भी अंदर से ही लगाया था। अब देखते हैं लाओस में बाहर से चलती है टेक्निक या अंदर वाली चलती है। तो भाई बाहर वाला ही लगा रहे हैं ये, पहले छेद करके फिर उसमें वो रबड़ जैसा गोंद से अंदर घुसा देंगे और पंचर लग जाएगा। कील दिखाना पहले स्वामी, ये देखो जी भाई इतनी बड़ी कील जो है वो अंदर घुसी पड़ी थी जिससे कि पंचर हो गया था। घुसी ना रहा भाई साहब अंदर, कितना जोर लगाना पड़ रहा है देखना। ओ भाई साहब, तो भाई ये बोल रहे हैं कि बाहर से तो नहीं हो पाएगा, टायर खोल के अंदर से ही करेंगे और वो पैच सा लगाएंगे, उसके लिए पचास हजार की पहले चालीस हजार मांग रहे थे, अब पचास हजार, कोई नहीं, बीस तीस रुपए का फर्क है, दे देते हैं। ऐसा मैंने सुना है, काफी लोग कमेंट भी कर रहे थे नेपाल वाली वीडियो में कि अंदर से जब पंचर लगाते हैं ना तो वो ज्यादा बढ़िया होता है, तो अंदर से ही लगवाया करो, बाहर से मत लगवाया करो। मैंने कहा ठीक है जी, अब अंदर से ही लगवा लेते हैं, दस हजार ही तो एक्स्ट्रा देने पड़ रहे हैं यहाँ पर। सोचने की बात है भाई, लाओस में पंचर लगवाने के लिए पचास हजार देने पड़ रहे हैं, सोचो। सुन के तो कितना महंगा लग रहा होगा, बट एक्चुअल में महंगा है नहीं भाई, डेढ़ सौ दो सौ रुपये बने वो। Thank you, bye bye. चलो जी चलो, पंचर लग गया है मस्त अपना, अब कोई टेंशन ही नहीं जिंदगी में। और लाओस की सारी करेंसी अपनी खत्म हो चुकी है, बस ये पचास हजार और तीस हजार, अस्सी हजार बचे हैं। और ये चाइना और थाईलैंड की है और थोड़े से डॉलर है। तो देखता हूँ डॉलर को ही एक्सचेंज करवा लेता हूँ, ज्यादा बेटर रहेगा, वरना डायरेक्टली फिर अपना एटीएम तो है ही। आपको हर बार मैं बताता ही हूँ कि ट्रिप में भाई ऐसे ऐसे खर्चे हो जाते हैं जिनके बारे में सोचा ही नहीं था। ये पंचर हो गया या सर्विस वगैरह रिपेयरिंग वगैरह हो गई, तो बट चिंता की बात नहीं होती क्योंकि ये सारा खर्चा मैं निकाल लेता हूँ बिनोमो पे ट्रेडिंग करके। अगर आप भी अपने ऐसे खर्चे निकालना चाहते हो तो अभी कभी जाके बिनोमो ऐप को डाउनलोड करो, डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दिए गए लिंक से। ऐप का इंटरफेस भाई कुछ इस तरह से देखने के लिए मिलता है। ये जो ग्राफ है ना, इसको हमें प्रिडिक्ट करना है कि ये ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, बट प्रिडिक्शन से पहले एक बार अच्छे से ना भाई ग्राफ को ऑब्जर्व कर लेता हूँ मैं। और यहाँ देखो भाई दो तरह के अकाउंट है। डेमो अकाउंट में आपको इन्फाइनाइट मनी मिलती है ट्रेडिंग सीखने के लिए, और जब आप सीख जाओगे ट्रेडिंग तो अपना रियल अकाउंट का यूज़ करो। तो अभी मुझे लग रहा है जो ग्राफ है ना भाई वो ऊपर जाएगा, तो ये अप वाला ग्रीन कलर का एरो इस पर क्लिक कर दिया है। अब let's see भाई, वेट करते हैं अपनी प्रिडिक्शन जो है वो सही निकलती है या नहीं। लेट्स गो भाई, मेरी प्रिडिक्शन जो है वो बिल्कुल सही निकली एंड मैंने अर्न कर लिया है fourteen thousand five hundred sixty rupees. अच्छा, बिनोमो का ना भाई वर्ल्ड वाइड काफ़ी ज़्यादा ट्रस्टेड वेबसाइट माना जाता है। यहाँ पर आपको twenty four by seven customer support भी देखने को मिल जाता है। अच्छा, बिनोमो पे ना आपको इनवाइट फ्रेंड्स का भी एक ऑप्शन मिलता है, जहाँ पर अगर आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को बिनोमो ऐप को रेकमेंड करते हो और अगर वो आपके लिंक से यूज़ करते हैं डाउनलोड करके तो भाई आपको मिल सकते हैं ten to twenty dollars each. और तो और आपके फ्रेंड्स या फैमिली को भी जो है वो रिवॉर्ड्स मिलेंगे बिनोमो पर, तो काफ़ी सही है भाई ये। अगर आप इन तीन लाइन पे क्लिक करते हो ना तो सबसे पहले तो यहाँ टूर्नामेंट्स मिल जाएंगे आपको काफ़ी सारे, जैसे ड्राइव है जिसका फोर मिलियन का प्राइस पूल है, प्रेस्टीज है भाई। उसी के जस्ट नीचे बिनोमो ब्लॉग का ऑप्शन है जहाँ पर आपको काफ़ी सारा ना स्टडी मटेरियल मिल जाएगा ट्रेडिंग सीखने के लिए, तो इसका भी आप काफ़ी अच्छे से यूज कर सकते हो। लिंक जो है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दे रखा है, फटाफट से जाओ डाउनलोड करो बिनोमो ऐप को और मेरा प्रोमो कोड बैकपैकर ये जरूर यूज कर लेना, ठीक है जी। आइए जी आइए, खाना लेके आइए, गर्मा गर्म इंडियन खाना मजेदार। चलो चलो बैठो। और हाँ सच भाई पासपोर्ट भी ले आया था सोहन, वीजा लग चुका है एक महीने का मार्च तक, यानी कि अब हम मस्त बिना किसी डर के गाड़ी चला सकते हैं अपना और लाओस में घूम सकते हैं। बट अभी इंश्योरेंस रहता है भाई, जो लुआंग प्रबांग में तो नहीं मिलेगा मुझे लग रहा है, वो हमें वियनटेन जाके ही लेना पड़ेगा भाई। तो एक दो दिन थोड़ी सी दिक्कत है भाई, बट कोई गल नहीं, हम कर लेंगे। देखो ये छोटे मोटे चैलेंजेस प्रॉब्लम्स ना आते रहते हैं जब आप ट्रैवलिंग करते हो, तो टैकल हो जाती है या नहीं भी होती तो मूव ऑन करो, आगे बढ़ो अपना, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं मिलता वीजा तो भाई भगा लेते, एक दो दिन में ही भगा के एग्जिट कर जाते लाओस, ऐसी कोई दिक्कत नहीं थी। होटल पहुंच गया भाई, वो सामने है और उसी के जस्ट सामने है भाई मैंगो शेक की दुकान। तो एक मैंगो शेक बनवाया जा रहा है, एक नहीं मतलब दो गिलास, सोहन और मेरा। और गाड़ी देखो क्या लग रही है भाई, क्रेजी लेवल है ना। दो मैंगो शेक हो गए अपने रेडी भाई। लो भाई पकड़ना, कैश दो कैश, ओए होए होए, जो बचे कुछ है वो भी यहाँ दे देंगे भाई, अब खत्म हो जाएंगे। थर्टी थाउजेंड ओके, पंद्रह हजार का एक है। वैसे तो भूख लग रही है, खाना खाने का मन है, बट मैंगो शेक की तलब भी हो रही है थोड़ी सी। ओए होए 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 जन्नत। आज बर्फ कम डलवाई है ना तो अच्छी लग रही है, वरना कुरकुरी बर्फ सी कर देते हैं। है गजब आज, अभी तक का बेस्ट है ना लाओस में, अभी तक का बेस्ट भाई, मजा आ गया। हम्म, और होटल के जस्ट सामने ही है भाई, तो कल भी सुबह निकलते वक्त यहीं से ले लेंगे।
The next morning.
चलो जी चलो, आज नेक्स्ट डे है, रेडी शेडी होके आज ग्यारह बजे ही निकल गए हैं। अपने रूटीन से थोड़ा सा चेंज कर दिया हमने, वैसे हम बारह एक बजे निकलते थे हर रोज़, बट आज ग्यारह बजे निकल गए क्योंकि अगली सिटी जाना है। और रास्ते में थोड़ा मैंने सोचा आज ड्रोन वोन भी उड़ाएंगे, क्योंकि कल जब वाटरफॉल के वहाँ उड़ाया ना भाई, मज़ा सा आ गया। मैंने कहा आज रास्ते में गाड़ी के अच्छे अच्छे शॉट लेने हैं, तो बेटर है जल्दी निकलो ताकि अंधेरे से पहले पहले सब काम हो सके। तो फिलहाल तो जा रहे हैं इंडियन रेस्टोरेंट, खाना पैक करवा लेते हैं क्योंकि जिस सिटी में जाना है वहाँ पे पता नहीं इंडियन खाना मिले ना मिले, और आज आज तो कम से कम खा लेना अच्छे से। हम तो खाएंगे नहीं, टाइम वेस्ट होगा, पैक करवा लेंगे, फिर रास्ते में जहाँ ब्रेक लेंगे ना वहाँ खाएंगे वो। तो जी ये रहा वो रेस्टोरेंट, ऑर्डर दे दिया है, पैक कर रहे हैं ये। Pure veg non veg dishes. Pure non veg dishes क्या होता है भाई? वेज तो प्योर सुना है मैंने, रेस्टोरेंट होते हैं जहाँ पे नॉन वेज नहीं बिकता, लेकिन प्योर वेज भी है और नॉन वेज भी है। वाह गजब जी गजब। और रास्ता है जी हमारा आज का वन एट्टी फोर किलोमीटर, चार घंटे अट्ठावन मिनट दिखा रहा है। शाम के साढ़े चार पाँच बजे पहुंच जाएंगे। डीजल फिलहाल तो फुल है, गाड़ी में भराने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बीच में देखते हैं। वन एट्टी फोर किलोमीटर तो मेरे हिसाब से चल जानी चाहिए। और जगह का नाम है भाई Vang Vieng, V A N G V I E N G, यहाँ से जहाँ हम जा रहे हैं। फिर वहाँ से जो इनकी कैपिटल सिटी है वियनटेन, वो तो दो घंटे की ड्राइव है बस।
तो आज जाएँगे और कल और परसों दो दिन वहाँ का आपको पूरा दिखाऊँगा क्या है, कैसे है, और पार्टी वार्टी जो भी होती है वो सब प्लेसेस दिखाएँगे मज़े से। फिर जाएँगे इनकी कैपिटल सिटी विएंटियन में। भाई साहब यहाँ तो आग लगी पड़ी है। अब ये किसी ने जान के लगाई है या गर्मी की वजह से लग गई है पता नहीं भाई, खतरनाक ये पूरा ही जला देगी। मेरे को लग रहा है जान के लगाई हुई है ये, जो अजीब सी घास फूस उग रही है ना, ताकि ये जल जाए। और भाई बाहर टेम्परेचर देखो उनतीस हो चुका है, अभी बीच में चौंतीस डिग्री भी पहुंच गया था, तो ये फ्लक्चुएट हुए जा रहा है, पर हाँ तीस से ऊपर ही रह रहा था। गर्मी बहुत है भाई साहब बाहर। ये देखो यहाँ भी लगा रखी है भाई, तो ये धूप से तो नहीं है पक्का, कोई लोकल ही आसपास के लोग जो है वो जला के गए हैं। और इस तरह से ये पूरी झाड़ फूस पर, यहाँ तो भाई जंगल है प्रॉपर, ये देखो पेड़ ही पेड़, अगर ये आग फैल गई तो बहुत ऊपर तक फैल जाएगी। टोटल भाई मोटा मोटा हम पचास साठ किलोमीटर चल चुके हैं या ज़्यादा चल चुके हैं ना। कितना था टोटल वहाँ से जब हम निकले थे? दो सौ वन एट्टी नाइन था, और अब टोटल जो है वन हंड्रेड फाइव बचा हुआ है, पर टाइम अभी भी तीन घंटे दिखा रहा है। तो वही है भाई, पचास साठ से ऊपर स्पीड मेंटेन हो ही नहीं पा रही है। और पचास साठ भी मैं बता रहा हूँ जब स्ट्रेट स्ट्रेच आता है, फिर इस तरह के जैसी टर्न आते हैं स्पीड गिर के वही अपना भाई पच्चीस तीस पे चली जाती है। तो इसलिए एवरेज स्पीड मेंटेन नहीं हो पा रही। और गूगल मैप भी सौ किलोमीटर के लिए तीन घंटे दिखा रहा है, मतलब कि पैंतीस की एवरेज स्पीड भाई। बट ये है कुछ भी कहो, ग्रीनरी बहुत है आसपास, हर जगह हरा भरा हो रखा है प्रॉपर, और रास्ते काफ़ी कर्व वाले हैं, मतलब टर्न्स आए जा रहे आए जा रहे, और चढ़ाई भी भाई अचानक से कभी एकदम ऊंची हो जाता है, एकदम से नीचे चले जाते हैं। और कंडीशन की बात करें रोड की तो कहीं कहीं पे तो रोड अच्छे है भाई, मतलब कहीं कहीं पे भी क्या कहना, मेरे ख्याल से सेवेंटी एट्टी परसेंट रोड अच्छे है साफ सुथरे, पर बीस तीस परसेंट ना बीच में अजीब सा हो जाता है रोड। जैसे अचानक से इतने सारे गड्ढे आ जाएंगे, एकदम से भाई बम्प से आ जाते हैं, जैसे हम साठ सत्तर पे चल रहे हैं, अचानक से भाई इतने तगड़ा बम्प आएगा, पूरी गाड़ी झूल जाती है अंदर से, तो वो थोड़ी सी दिक्कत की बात है। और मार्किंग वार्किंग तो रोड पे ज़्यादा हो ही नहीं रखी, यहाँ पे भी आप देखोगे मिट्टी रखी है, अब थोड़ी आगे जाओगे तो बिल्कुल भी नहीं है। दूसरी चीज़ भाई साइन बोर्ड नहीं है यहाँ पे सबसे मेन तो। जब हम चाइना में थे भाई कोई भी टर्न आता था या फिर कोई भी ऐसे रोड ख़राब होती थी तो पहले ही साइन बोर्ड दे देते थे, और डिजिटल साइन बोर्ड भी थे, ग्रीन लाइट रेड लाइट वाले। यहाँ कुछ नहीं है भाई, यहाँ शहरों में ही ट्रैफिक सिग्नल नहीं है। यहाँ की जो लुआंग प्रबांग इतना बड़ा शहर है इनका, वहाँ पे भी नहीं थे कोई ट्रैफिक सिग्नल, पुलिस नहीं थी कोई। मुझे तो लग रहा है इन्होंने अपनी सड़कें भगवान भरोसे छोड़ दी है कि जो होगा देखा जाएगा। खैर हम अच्छे से ड्राइव कर रहे हैं भाई सेफली, अपना रिस्क जो ना ही लो तो ज़्यादा बेटर है।
तुम्हें किसने कहा है? हम्म? ये सब तो वेट कर रहे हैं, इनको जाने देते हैं हमारे पहले, फिर जाएँगे हम। क्यों खाम खाम में फंसना जाके आगे। ये निकल जाएगी निसान की निवार नवारा। पहली बार देखी मैंने इनकी पिकअप ट्रक। फिर जाएँगे भाई। भाई साहब भी निकल गए भाई, फिर हम भी चलते हैं, हम क्यों वेट करें। अरे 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 अरे, वो कह रहे हैं भाई साहब रोको आगे, लगानी पड़ेगी साइड में ही, साइड में ही लगानी पड़ेगी।
नहीं रोक रहा।
हम तो रोक लेंगे भाई, ऐसे क्यों ज़बरदस्ती जाना बेचारे को बोल करके। वो भाई साहब खतरनाक ही सीन हो रखा है यहाँ तो, मिट्टी मिट्टी हर जगह। अच्छा रोड वोड बना रहे हैं मुझे लग रहा है। ये देखो भाई ट्रक और वो खुदाई चल रही है यहाँ पे जेसीबी की।
जब ही रोक रहे हैं भाई ताकि किसी पे मिट्टी विट्टी ना गिर जाए कुछ पत्थर। हालाँकि साइड में से रास्ता तो बहुत है भाई, ये देखो निकलने के लिए। ठीक है भाई, कह रहे रोक लो तो रोक ही लेते हैं, थोड़ी देर यहीं लगा देते हैं और क्या। ये ज़मीन ना खिसक के लैंडस्लाइड हो जाए, बस टेंशन उस चीज़ की है। Let's go, खा ले खाना फिर, पता नहीं कब चलेगी यहाँ से ये, खड़े होके क्या करना। देख के आऊँ भाई क्या सीन है, क्यों रुकवा रखा है। उधर से तो गाड़ी आ रही है सारी की सारी, हमारा ही ट्रैफिक रोक रखा है खाली बस। ये भाई साहब बहन जी कहाँ से आ रहे हैं पैदल चल चल के। देखो ये तो चलो काम चल रहा है, दिख गया था हमें वहाँ से, और ट्रक लोड करके भेज रहे हैं, बट रुकवा क्यों रखा है इतना, तो चौड़ी रोड है, दिक्कत की बात क्या है यहाँ। अरे यार यहाँ तो जूतों की ऐसी तैसी हो जाएगी, इतनी मिट्टी है, बहुत ज्यादा गंदगी है भैया, बहुत गंदगी नहीं कहेंगे, मिट्टी कहेंगे इसे। हाँ देखो भाई यहाँ भी ट्रैफिक रुकवा रखा है पूरा का पूरा, तो लैंडस्लाइड तो नहीं है, ये पहाड़ को तोड़ रहे हैं ना, इसमें से पत्थर गिर के रोड पे ना आ जाए, इसलिए ये रुकवा रखा है पूरा। तो वैसे तो निकल सकते हैं, पता इतनी कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। जैसी अब ये ट्रक इधर चला गया है तो क्या ही रिस्क है भाई, उनको भी रोकवा रखा है, हम निकल जाए तो निकल भी सकते हैं क्या। अच्छा नहीं देखो रस्सी लगा रखी है भाई इन्होंने, ये देखो ओ रस्सी लगा दी इन्होंने, दिख रहा है आपको रोड पे पिंक सा वो लटक रहे हैं रिबन से, तो जा ही नहीं सकता बंदा आगे। चलो कोई नहीं, अब वेट ही करना पड़ेगा भाई। तो हमारे आगे से एक वो गाड़ी गई, वो कैसे निकल गई यहाँ से, समझ नहीं आ रहा। ये देखो भाई साहब, ओ हो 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 क्या क्रेजीनेस हो रही है भाई, जेसीबी की खुदाई देख लो, ओए होए होए होए। तो हम तो वहां से यहाँ पे आ गए भाई, आना नहीं चाहिए था वैसे तो, खैर हम यहीं रोक के रखते हैं, ज़्यादा आगे ना ही ले जाए, बढ़िया। चलो जी चलो, फाइनली खुल गया है। पंद्रह मिनट वेट करा, मैंने खाना शुरू किया था, इतने में खुल गया। यहाँ पे ये छोटा सा ना डॉगी मिला, बेचारा भूखा था, तो इसको बिस्किट खिला दिया मैंने, अभी और भी खिला ही रहा हूँ, सारे नहीं डालूंगा वरना फिर वेस्ट जाते हैं, एक एक करके डाल रहा हूँ, जितने खाएगा खा लेगा, बाकी फिर ले चलेंगे अपना। मस्त खा गया पंद्रह बीस बिस्किट। ओ भाई साहब हेलो, चलना इंडिया हमारे साथ, ओए इधर इधर। चलो भाई पूरा ही डब्बा डाल दिया है, खाते रहो भाई साहब। Okay bye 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 <laughs> see you. भाई मुझे सुबह तो लगा कि डीजल जितना है आराम से पहुंच जाएगी गाड़ी एक सौ अस्सी नब्बे किलोमीटर, बट भाई अभी भी कम से कम सत्तर किलोमीटर बचा हुआ है और डीजल हो गया बिल्कुल ख़त्म। रेंज दिखा रहा है सिर्फ छत्तीस किलोमीटर की, और एवरेज देखो साढ़े छः की एवरेज, ये देखना कितने ओए होए गड्ढे गड्ढे भाई, साढ़े छः की एवरेज दे रही है आज अपनी गाड़ी, इतनी बुरे हाल है यहाँ पे। सोचो पता नहीं क्यों इतने कम दे रही है, वैसे नेपाल में भी नहीं दी इतनी कम, तो नेपाल में भी नौ दस की तो निकाल ही देती थी, या साढ़े आठ तक, यहाँ तो कुछ ज़्यादा ही कम हो गई है भाई। तो अब जल्दी जल्दी बस डीजल का स्टेशन मिल जाए भाई, ताकि फुल करवा ले टंकी, वरना तो ये वीरान में फंस जाएंगे भाई, बिल्कुल ख़त्म होने वाला है। बड़ा शहर तो कोई भी आ नहीं रहा, जैसे कि मैंने बताया आपको, तो ऐसे गांव से आ रहे हैं छोटे, यहाँ पे है नहीं फ्यूल स्टेशन कोई, पंद्रह बीस किलोमीटर तो हो गए हैं चलाते चलाते, लेकिन दिखा ही नहीं भाई कोई फ्यूल स्टेशन।
होपफुली जल्दी मिल जाए, वरना तो बुरी मुसीबत में फंस जाएँगे। एक एक गाँव सा तो ओ दिख गया दिख गया वो रहा भाई। तो गाँव जैसी ख़त्म हो रहा है, वो रहा सामने। फाइनली भाई, जान में जान आई, मज़ेदार। काफ़ी लोग फिर कमेंट करेंगे कि खाली होने का वेट क्यों करते हो, पहली भरवा लिया करो। तो मैंने बताया ना, सुबह तो भाई इतना था डीजल, हमें लगा नौ दस की एवरेज निकालेगी गाड़ी, पहुँच जाएँगे मज़े से। बंद है भाई ये तो, पर बंदा तो कोई भी नहीं है।
वो वाला खुला है। वो खड़े ना।
अब ये डीजल ही है ना, हाँ डीजल ही लिखा भाई। फ़ोन मारते क्या पता आ जाए।
वो आ रहा है।
आ जा भाई आ जा, शुक्र है शुक्र है, मोड़नी पड़ेगी। अभी वैसे एक समस्या हो रहा है, हमारे पास यहाँ की लोकल करेंसी पूरी ख़त्म पड़ी है, सिर्फ डॉलर पड़े है, थाई बात पड़े है, चाइनीज़ युआन पड़े है और कार्ड पड़ा है। तो होपफुली इनमें से कुछ एक ले ले वो। डीजल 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 ओके, चलो जी चलो, टंकी फुल कर दो फुल। भाई यहाँ भी डीजल ऐसे बाहर रखा है जैसे ईरान में बहते थे ना, अब ये पता नहीं इन्होंने पानी से धोया है या डीजल गिरा हुआ है। कोई नहीं भाई, हमारा फुल कर दो बस, हमें तो वही चाहिए। और सब बढ़िया है भैया? भैया सब बढ़िया? चंगा नहीं है चंगा? क्या हुआ, कुछ दिक्कत हुई? अच्छा ठीक है ठीक है। गाड़ी तो भाई फिर गंदी हो गई है, हालांकि इतनी वो कीचड़ वाली गंदी नहीं है क्योंकि बारिश नहीं हुई ना कहीं भी, बट मिट्टी मिट्टी बहुत हो रही है हर जगह। अब ऐसे वीराने में भाई मिल तो गया फ्यूल स्टेशन, बट रेट देखो 22,500 का एक लीटर। भाई इमेजिन कर पा रहे हो आप, 22,500 का एक लीटर। अभी फुल टंकी होने में तो कई लाख लग जाएंगे हमारे यहाँ लाओस में। चलन दो चलन दो चलन दो चलन दो, ओके ओके let's go भाई, भर गया, ओके ओके। तो ये देखो भाई साहब कितनी जीरो है, तीन चार पाँच छः, भाई साहब दस लाख का डीजल आया, फोर्टी फोर लीटर। ओए होए होए क्रेजी भाई क्रेजी। यहाँ के दस लाख है भाई, अगर हम इसको टू थर्टी टू से डिवाइड करेंगे तो मोटा मोटा चार हज़ार रुपये का, और पर लीटर का प्राइस बताऊँ तो बाईस हज़ार पाँच सौ है ना, तो टू थर्टी से डिवाइड कर देते हैं सीधा इसको, हमें जो कन्वर्जन रेट लगा के पड़ रहा है बाईस हज़ार पाँच सौ divide by two thirty two, ninety six rupees diesel है भाई। वैसे भी महंगा ही है फिर तो, देखा जाए लाओस में इतना सस्ता नहीं है। दो भाई दो पैसा दो, वरना तुम्हें रख लेंगे आज। अरे है तो ये स्कैनर पे दिस, ओके ओके, लोका पे से ट्राई कर लेते हैं भाई, अगर हो गया तो बढ़िया है, क्योंकि ना इसमें कभी कभी मेरा कार्ड धोखा दे जाता है इंडिया वाला। <clears throat> अगर चल जाएगा तो अच्छी बात होएगी। ले ले, स्कैन ही ना कर रहा, स्कैन तो कर लिया भाई। एक लाख पाँच सौ सात किप, यहाँ की करेंसी है किप, के I P. बल्ले बल्ले तुनुक तुनुक <laughs> हो जा हो जा हो जा, हो गया भाई हो गया, let's go. एक लाख ही करें ना, दस लाख तो नहीं कर दिए, चेक कर लेता हूँ। अच्छा दस लाख ही तो है, हाँ दस लाख ही है, दस लाख पाँच सौ सात। मेरे बैंक से कटे हैं भाई four thousand four hundred ninety five, लगभग फोर्टी फोर लीटर के, तो सौ रुपये लीटर पड़ गया कन्वर्जन चार्जेस वगैरह मिला के। Okay done, thank you.
बाय। चलो भाई, वैसे भी डीजल महंगा है और नंबर वाइज देखोगे तो वो तो लगेगा ही महंगा, मतलब बाईस हज़ार पाँच सौ का एक लीटर इमेजिन कर सकते हो आप। बट अभी भी भाई ये मेरे को एवरेज हजम नहीं हो रही, तो एक बार ना मैं फ्यूल इकोनॉमी वाला रीसेट कर देता हूँ। जीरो जीरो हो गया येलो, अब चेक करेंगे। इसके अकॉर्डिंग तो 404 किलोमीटर चलेगी, मेरे अकॉर्डिंग साढ़े पाँच सौ चलती है ये, अगर 10 की एवरेज निकाल दे तो। Let's see भाई कितना रहता है। अब जाके भाई नेट भी आया फ़ोन में, चलो बढ़िया है। टोटल बचा है 76 किलोमीटर भाई, दो घंटे 19 मिनट दिखा रहा है अभी भी। सही में ना बहुत बोरियत हो जाती है ऐसे रास्तों में। हाईवे होते हैं ना 200 किलोमीटर दो घंटे तीन घंटे में निपटा दो, जैसे चाइना में करते थे, बट यहाँ के रास्तों में बड़ा परेशान होता है। अब ये थोड़ा ना बड़ा सा शहर आया है भाई, मतलब शहर तो क्या ही क्या हो गया, बट एरिया बड़ा है। और यहाँ भी देखो भाई इस तरह के गुब्बारे बेचते हैं ये <laughs> जैसे अपने इंडिया में ले लेके घूमते हैं ना भाई, यहाँ भी वही सेम सीन है। बट सही में भाई मैं चाइना की सड़कों को बहुत मिस कर रहा हूँ। मतलब ये देखो, ओ भाई <laughs> गड्ढे ही गड्ढे है भाई यहाँ की सड़कों में। तो वहाँ आता था मज़ा तो ड्राइव करने का, असली नज़ारे भी अच्छे दिखते थे तिब्बत में थे जब, और रोड भी अच्छी खासी थी। फिर जब चाइना मेन लैंड में एंटर करे बड़े बड़े शहर भी आते थे और रोड भी अच्छी थी। यहाँ ना बड़े शहर आ रहे हैं ना रोड अच्छी है। बट वही बात है भाई, हर देश का देखो अलग एक्सपीरियंस होगा। शायद से थाईलैंड की सड़कें भी काफ़ी अच्छी है जहाँ तक मुझे याद है, और मलेशिया सिंगापुर की तो ए वन है ही, दिक्कत नहीं होगी। तो अपने को थोड़ा सा वियतनाम, कंबोडिया और थाईलैंड का शायद कुछ पार्ट और म्यांमार, इनमें ही रोड गंदी मिलेगी। बाकी तो फिर ऑस्ट्रेलिया में भी आपको पता है और न्यूजीलैंड में भी अच्छी खासी होंगी सड़कें। भाई साहब अब आए हैं ना नज़ारे तो, बट रोड की हालत और ज़्यादा खस्ता हो गई है पहले से भी। पहले तो चलो पाँच दस किलोमीटर में एक दो गड्ढे आते थे, अब तो सौ मीटर में ही दस गड्ढे आने लग गए हैं। बट वैसे नज़ारा देखोगे दूर दूर तक अच्छा है भाई। इधर की तरफ देखो भाई, पूरे खेत ही खेत, ऐसे हरियाली मस्त, और सामने भी पहाड़ है और मस्त हरियाली भी। बट रोड देख लो भाई कितनी गंदी है, ये देखना, सारे पत्थर ही पत्थर, गड्ढे ही गड्ढे हर जगह। मतलब तेज स्पीड तो चलाई नहीं जा रही है, बार बार ब्रेकिंग करनी पड़ रही है, इसी वजह से एवरेज भी नहीं दे पा रही। अभी फ़िलहाल जो है वो साढ़े सात का एवरेज दे रही है ये, तो वो ये आज मेरे को लग रहा है आठ साढ़े आठ ही देगी। पहले जो साढ़े छः थे ना वो गलत आ रहा था। और अभी रास्ता भी ज़्यादा नहीं बचा भाई, सिर्फ थर्टी सेवन किलोमीटर बचा है, एक घंटा दिखा रहा है। Let's go, पहुँचते हैं। आज थोड़ी सी रेकी कर लेंगे एरिया की कि कौन कौन से क्लब है, कहाँ पे पार्टी वार्टी होती है, ताकि कल फिर दिन में आपको घुमा दूंगा अच्छे से, और रात को फिर पार्टी शार्टी करेंगे। और अगर हिम्मत बची परसों तो परसों ही निकल जाएंगे वी के लिए, और हिम्मत नहीं हुई, थकान हो रही होगी तो एक दिन रेस्ट लेके फिर निकलेंगे। क्योंकि इस ट्रिप में ना फ़ायदा ही है भाई, हमारा वीज़ा वीज़ा की इतनी टेंशन नहीं है। जैसे लंदन ट्रिप में ना वीज़ा एक्सपायर हो रहे थे तो भागना पड़ रहा था जल्दी में। जैसे स्विट्ज़रलैंड में रुकने का बहुत मन था, एम्स्टर्डम में एक दिन और रुकने का मन था, बट रुक ही नहीं पा रहे थे भाई क्योंकि वीज़ा की दिक्कत थी। बट इस बार इतनी दिक्कत नहीं है, तो अब आराम से ना, भले ही वीडियोज़ कम बन रही है बट इंजॉय करते हुए जाओ, रेस्ट करते हुए जाओ, उस कंट्री में रुकते हुए जाओ मज़े से। और इस रोड पे भी ना फ्यूल स्टेशन वगैरह आए तो थे, बट अभी देखोगे कुछ कुछ शेल्टर भी बने हुए हैं, तो मुझे लग रहा है धीरे धीरे डेवलपमेंट हो रही है, कंस्ट्रक्शन हो जाएगी यहाँ पे भी, अच्छी खासी काम चल रहा है जगह जगह पे। एक तो मिट्टी का और दूसरा रोड्स का, यही दो प्रॉब्लम है एक लाओस में। वैसे लोग वगैरह तो भाई काफ़ी अच्छे हैं और सस्ता देश है, डीजल को छोड़ के रहना खाना सस्ते में मिल जाता है भाई, इतनी टेंशन नहीं होती। और जो घूमने फिरने वाली टिकट्स भी है ना, वो भी सस्ती है टूरिस्ट वाली। तो वैसे ओवरऑल सस्ता देश है, पर गाड़ी से महंगा है। और हाँ, टोल टैक्स अभी तक एक भी नहीं आया भाई इस देश में। लगभग हम कितना 400 किलोमीटर तो चल ही चुके होंगे बोटन बॉर्डर से, 400 के 400 से ज़्यादा ही चल चुके होंगे, बट एक भी टोल टैक्स नहीं भरा, मतलब टोल पे नहीं करा हमने यहाँ। कसम से भाई बड़ी गंदी रोड है, कमर की बैंड बज गई आज फिर से। ये देखना, ओए होए होए होए, पूरी धूल ही धूल उड़ती हुई, इतनी ज़्यादा वो है। और ट्रक ही ट्रक चल रहे हैं पूरे रास्ते में, सही में हालत ख़राब हो गई भाई। अब तो खैर तीस चालीस मिनट का ही रास्ता रह गया, बीस पच्चीस किलोमीटर। मैं सोच रहा हूँ ड्रोन उड़ा लूँ, दिन में तो उड़ाया था मैंने ड्रोन, पर उस वक्त धूप इतनी तेज़ थी कि अच्छे शॉट आ नहीं पाए इतने कुछ खास। पता नहीं आपने देखे होंगे तो बताना कैसे लगे। फिलहाल अब लेते हैं, अब क्या है सूरज हमारे ना पीछे से है तो बैक के शॉट अच्छे आएंगे इस गाड़ी के ना चलते हुए। बैटरी चार्ज कर लिया हमने मस्त गाड़ी में ही, ये सही है भाई। ये जो हमने मिनी ड्रोन लिया ना, ये देखो इसकी बैटरी का डॉक कुछ इस तरह का है, अपना इसमें लगाओ टाइप सी केबल और इसी से चार्ज हो जाता है। तो दिन में जितनी मर्जी बार उड़ाओ। एक बैटरी बोलती तो है कंपनी 22 मिनट, बट सत्रह अठारह मिनट का तो आराम से बैकअप मिल जाता है। तो तीन बैटरी है, मोटा मोटा पचास मिनट का बैकअप आप लगा के चलो। तो अभी फ़िलहाल बीच वाली बैटरी पूरी चार्ज है, ये निकाल लेते हैं एक। मेरा ड्रोन है भाई मिनी थ्री प्रो और ये डिजिटल रिमोट वाला है, मतलब इसमें ना स्क्रीन रिमोट के अंदर ही लगी हुई आती है, तो मोबाइल कनेक्ट करने की टेंशन ही नहीं रहती। बढ़िया चीज़ है यार ये। और ड्रोन भी बिल्कुल छोटा सा है, प्लस पचास ग्राम से कम है, तो आधे से ज़्यादा जगहों पे वैसे ही इसको लेके कोई दिक्कत नहीं होती है ना।
पचास ग्राम से कम?
पचास या पाँच सौ? ना ना, कुछ पचास से ही कम था मेरे ख्याल से।
ना कैसी बात कर रहे हो?
हाँ हाँ
पचास से थोड़ा सा होता है।
500 ग्राम था, हो सकता है 500 ग्राम हो, याद नहीं है मुझे भाई।
शायद। पचास ग्राम की तो ये बैटरी भी हो जाएगी।
हाँ सही बात है, 500 ग्राम होगा फिर ये। चलो हाँ अच्छा 500 नहीं, 249 ये रहा, 249 ग्राम है अल्ट्रा लाइट, पूरा बैटरी और ड्रोन दोनों मिला के। तो इसलिए रिस्ट्रिक्शन नहीं है इस ड्रोन पे ना इतनी ज़्यादा। जहाँ पे अलाउड नहीं है मिलिट्री एरिया या फ्लाइट, जैसे प्लेन व्लेन उड़ते हैं वहाँ तो खैर हम नहीं उड़ा सकते, बट इन जगहों पे उड़ाने में कोई दिक्कत नहीं होती। Let's go, आ जाओ। मैं तो भाई गाड़ी के बोनेट पे ही रख देता हूँ, यहीं से टेक ऑफ ले लेगा। और अंदर ना ट्रैक मोड पे लगा देता हूँ कि ट्रैक कर ले गाड़ी को। अरे यार इसका ढक्कन नहीं खोला, हम्म, गिम्बल टूट जाता अभी। हाँ, तो इसमें ना ऑप्शन होता है एक्टिव ट्रैक का, तो उससे क्या होता है आप जिस भी ऑब्जेक्ट पे ट्रैक कर दोगे ना वो ड्रोन उसी को पीछे पीछे होता जाएगा। जैसे हम अपनी गाड़ी को ट्रैक कर लेते हैं, फिर मस्त चलाते रहो, ड्रोन अपने आप पीछे पीछे आता रहेगा दो मिला के। <laughs> चलो पहले यहाँ से टेक ऑफ लेते हैं भाई। ए let's go. लो जी लो, उड़ गया परावा, उड़ गया, ओए होए। ये देखो भाई क्या क्रेजी वाली फुटेज आ रही है ना। तो अभी मैं करता हूँ सेट इसको अच्छे से, और आप फिर 3 2 1 पे ड्रोन शॉट एंजॉय करना। 3 2 1 बूम। लो जी लो, आ गया है हमारी उड़न तश्तरी वापस। ये जो लास्ट का शॉट आया ना, पीछे गांव निकला है भाई, घरों के बीच में स्कॉर्पियो जा रही है। ओए हो चुम्मेश्वरी, कैसे लगे वो नीचे बताना कमेंट सेक्शन में। 20 किलोमीटर्स लेफ्ट, फटाफट से अब वन गो में खींच देते हैं, रुकने का तो सवाल ही नहीं उठता भाई। अच्छा भाई मुझे ना सच वापस से इंडिया जाना पड़ सकता है अगले महीने मार्च में अपना सिंगापुर वीज़ा के लिए, और शायद सोहन भी जाएगा क्योंकि वीज़ा तो उसको भी लगवाना ही है अपना। उस टाइम पे उन्होंने मना कर दिया था वीज़ा दे नहीं सकते हम 3 महीने पहले, 3 या 4 महीने पहले। तो हमने कहा ठीक है कोई नहीं देख लेंगे, थाईलैंड से मिल गया तो अच्छी बात है, नहीं मिला तो इंडिया जाना पड़ेगा। मतलब वापस से भाई एक बंदे का 40-45 हज़ार का खर्चा होना है फ़्लाइट का। बट टेंशन की बात नहीं है भाई लोग, क्योंकि ये सारा खर्चा मैं निकाल लूँगा बिनोमो पे ट्रेडिंग करके। और अगर आप भी इसी तरह के अपने खर्चे निकालना चाहते हो तो अभी के अभी डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दिए गए लिंक से बिनोमो ऐप को डाउनलोड करो। ऐप का इंटरफेस ना भाई कुछ इस तरह से देखने के लिए मिलता है। बेसिकली ये जो ग्राफ है ना, इसको हमें प्रिडिक्ट करना है कि ये ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। बट प्रिडिक्शन से पहले एक बार अच्छे से भाई ऑब्जर्व कर लेता हूँ। और ये देखो यहाँ पे मैं अगर क्लिक करता हूँ तो दो तरह के अकाउंट है, रियल और डेमो। डेमो अकाउंट में आपको इन्फाइनाइट मनी मिलेगी जिससे आप ट्रेडिंग करना सीख सकते हो, और एक बार सीख जाओगे तो अपना रियल अकाउंट का यूज़ करो। तो अभी मुझे लग रहा है भाई ये जो ग्राफ है ना वो नीचे जाएगा, इसलिए रेड कलर के डाउन एरो पे मैं क्लिक कर देता हूँ।
अब let's see भाई, हमें वेट करना है कि अपनी जो प्रिडिक्शन है वो सही रहती है या नहीं। Let's go भाई, अपनी प्रिडिक्शन जो है वो बिल्कुल सही निकली और मैंने अर्न कर लिया है fourteen thousand eight hundred rupees Binomo को ना भाई वर्ल्ड वाइड काफी ज्यादा ट्रस्टेड वेबसाइट माना जाता है। यहाँ पर आपको twenty four by seven customer support भी देखने को मिल जाता है। अच्छा, इन तीन लाइन पर अगर मैं क्लिक करूँ ना तो यहाँ पे टूर्नामेंट्स का ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ पे काफी सारे टूर्नामेंट चल रहे हैं, तो आप देख सकते हो, जिसमें भी पार्टिसिपेट करना है अपने अकॉर्डिंग। और तेरह फरवरी को भी एक टूर्नामेंट शुरू हुआ है। इसके अलावा बिनोमो ब्लॉग का ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ पर काफी सारा भाई स्टडी मटीरियल है, जिनको पढ़ के आप जो है अच्छे से ट्रेडिंग करना सीख सकते हो। ये देखो, इनका रेफर एंड अर्न का भी एक प्रोग्राम चल रहा है, जिसमें अगर आप अपने फ्रेंड्स को ये प्लेटफॉर्म को सजेस्ट करते हो ना तो भाई तो आपको मिल सकते हैं दस से बीस डॉलर तक। साथ ही साथ आपके फ्रेंड्स को भी जो है वो बिनोमो पे रिवॉर्ड्स मिलेंगे। तो भाई लोग वेट किस चीज़ का कर रहे हो, फटाफट से जाओ डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दिए गए लिंक से बिनोमो ऐप को डाउनलोड करो एंड मेरा प्रोमो कोड बैकपैकर ये जरूर यूज कर लेना, ठीक है जी। ये देखो भाई फाइनली हम शहर में पहुंच गए हैं एंड यहाँ पे ना भाई पैराग्लाइडिंग और हॉट एयर बलून ये काफी उड़ते हैं, तो पता करेंगे भाई हॉट एयर बलून अगर सही हुआ ना, ज्यादा महंगा नहीं हुआ तो करना है, क्योंकि टर्की में भी रह गया था अपना। देखना भाई। तो अब ये शाम का टाइम हो गया, बस लास्ट राइड होएगी, जो लोग गए थे वो उतर रहे हैं। वो देखता हूँ होटल पहुंचने के बाद, अभी तो सच होटल भी बुक नहीं करा हुआ भाई, होटल भी करना है, पता नहीं एंड मोमेंट पे कितने का मिलेगा। एक तो गाड़ी वाले ट्रिप में ना यही होता है भाई, प्लानिंग हो नहीं पाती कि किस दिन कहाँ होंगे। अब जैसे गाड़ी खराब होगी लुआंग प्रवांग में, सारे प्लान की ऐसी तैसी हो गई हमारे, जो भी हमने डेट फिक्स करी थी, तो ऐसे ही रहता है। फ्लाइट होती है ना तो पता होता है कि बुकिंग हो रखी है, जाना ही पड़ेगा, लेकिन गाड़ी में कभी कभी आलस भी आ जाता है कि चलो छुट्टी ले लेते हैं, आज आराम से रेस्ट करेंगे, तो इसलिए होटल पहले बुक करना बेवकूफ़ी वाली चीज़ हो जाती है। तो थोड़ा महंगा ही सही बट कैंसिलेशन से तो बचेंगे ना। काफी बड़ा टूरिस्ट हब है ये वाला शहर भी ना, बहुत लोग आते हैं यहाँ पे। जैसे कि मैंने बताया ये शहर पार्टीज के लिए अपने बहुत फेमस है, तो लोग पार्टी करने ही आते हैं। और सबसे अच्छी बात भाई, आज थर्सडे है और कल है फ्राइडे, तो इन वाले देशों में ना सारे फ्राइडे नाइट्स में ही पार्टी करते हैं, ताकि फिर अपना फ्राइडे नाइट और सैटरडे नाइट, संडेज को ज्यादा पार्टी नहीं होती क्योंकि मंडे से वापस ऑफिस जाना होता है ना लोगों ने, तो इसलिए लोग करते नहीं है। फ्राइडे रात को लेट तक करते हैं क्योंकि सैटरडे छुट्टी होती है, और सैटरडे रात लेट तक करते हैं। तो कल फ्राइडे नाइट है और पार्टी भी होएगी, तो मजा आने वाला है। राइट मुड़ना है, यही है भाई, कट ले लिया। अभी मैंने लोकेशन लगाई है भाई बिल्कुल सिटी सेंटर की इस शहर के, पर ये सिटी सेंटर कहीं से लग नहीं रहा मुझे क्योंकि 600 मीटर रह गया और जंगल है ये तो भाई सुनसान। देखते हैं कहीं गाड़ी साइड में लगा के होटल वोटल सर्च करते हैं फिर अच्छे से। अभी मैं वीडियो बना ही रहा था भाई, इतने में ये दिखे, देखो इस तरह के ना विलास बने हुए हैं, तो ये पूछते हैं भाई इनके पास है क्या रेंट पे, आंटियां बैठी तो है, तो विला टाइप के बने हुए हैं ये तो सही है, एक अपना अलग से ही मिल जाएगा रूम पूरा और सेपरेट दो लोगों के लिए। पर खाली सा लग रहा है यार, पार्किंग की तो टेंशन नहीं, चलो पार्किंग बहुत है। अभी मैं ले नहीं रहा हूँ, अभी सिर्फ देख रहा हूँ, प्राइस पूछूंगा, तीन चार होटल और देखेंगे फिर फाइनल करेंगे। अभी नहीं, अपने पास बहुत टाइम है भाई, छः बजे, छः भी नहीं बजे, अभी साढ़े पाँच ही हुआ है। लग तो मुझे एरिया तो सही लग रहा है, बस पार्किंग की भी टेंशन नहीं होएगी और हमें क्या लेना, दूसरे लोग है नहीं है आसपास, है ना। पर मार्केट मुझे आसपास तो कहीं दिखी नहीं भाई, दूर ना हो यहाँ से। ये है भाई। No no two bed two beds bed bed two two bed हाँ सिंगल बेड नहीं चाहिए।
哦，
दो लड़के हैं, मस्त अपना अलग अलग बेड मिल जाता है ना तो फैल के सो सकते हैं जैसे मर्ज़ी। जैसे कभी मैं लैपटॉप खोल के लेटा होता हूँ, मैं, मेरी तो आदत यही है भाई, रात को सोते सोते मतलब मैं काम करते करते ही सो जाता हूँ, या तो कोई पॉडकास्ट देखते देखते सो जाता हूँ या एडिट करते करते सो जाता हूँ। रोज का सीन यही है। तो लैपटॉप हमेशा मेरा बेड पे खुला ही रहता है जब मैं सुबह उठता हूँ। तो इसलिए मुझे चाहिए एक बेड अलग। गाड़ी देखो भाई, क्या क्रेजी लगती है, ओए होए होए, माफिया। इस बार के जो हमारे ग्राफिक्स है ना गाड़ी पे भाई, वो मस्त हुआ है पिछली बार से। मतलब पिछली बार भी अच्छे थे, इस बार थोड़े और रंगीन हुए हैं, मज़ेदार। ये देखो भाई, दो बेड लगे हुए, एसी लगा हुआ है और बाथरूम और देख लेते हैं, साफ़ सुथरा होना चाहिए बस। ठीक है, बाथरूम गीजर वीजर लगा हुआ है। पूछ लेते हैं कितने का है ये पर night. How much for two nights?
Uh, I'll
Two nights. How much how much? इन्हें तो बिल्कुल नहीं आ रही भाई इंग्लिश। डेढ़ लाख का पर नाइट।
yeah.
Okay है। दिस हाँ दिस
Uh, okay.
है ना?
Yes.
Okay will come okay okay thank you thank you डेढ़ लाख मतलब टू थर्टी टू से डिवाइड करेंगे। सिर्फ़ साढ़े छह सौ रुपये पर नाइट का रूम बहुत सही भाई। फुली एसी चलता हूँ इनका तो मेरे हिसाब से तो बेस्ट डील है भाई। एक दो जगह और देख लेते हैं सिटी सेंटर के बिल्कुल पास, ताकि जाने आने में टेंशन ना हो। नहीं मिला तो यहीं आ जाएँगे। ओके बाय बाय <laughs> सही है भाई साहब, साढ़े छह सौ रुपये में ओनली बेडरूम भी मस्त है, ऐसे एसी एसी लग रहा है। चलो दो चार जगह देख लेते हैं सेंटर के पास, फिर आते हैं। ये है देखो भाई जगह का नाम स्वीट होम बंगलोज, वाईफाई भी है फ्री। हाँ यार, पर आसपास सुनसान क्यों लग रहा है? अच्छा ये रहा भाई वो क्लब जहाँ पे पार्टी होती है ना फ्राइडे नाइट को, बहुत तगड़ी वाली है देखो भाई। और ये अपने होटल से बिल्कुल जस्ट साइड में ही है, फिर तो काफी सही है यार। एक बार सिटी सेंटर ढूंढते हैं कहाँ है मार्केट, यहाँ की नाइट लाइफ होगी भी तो सब एक दो किलोमीटर की रेंज में ही होगी, तो मेरे हिसाब से हमें ले लेना चाहिए। यही पैसे बच रहे हैं भाई, कहाँ ढाई तीन हजार का सोच रहा था मैं, और कहाँ साढ़े छह सौ रुपए में मिल रहा है डेढ़ लाख। सही में भाई आसपास तो कुछ दिख ही नहीं रहा, सुनसान सा है तो पूरा। यही शहर है, यही अंदर वो है। कोई देखना है नाइट मार्केट लिखी आ रही है, नाइट मार्केट चलते हैं एक बार। भाई गली से निकलते ही है देखो स्टोर वगैरह तो है यहाँ पे, मार्केट वार्केट बनी तो हुई है छोटी मोटी सही भले ही। और यही है बस शहर, ज्यादा कुछ बड़ा नहीं है यहाँ पे, एक्टिविटीज ही होती है ये पैराग्लाइडिंग वगैरह ना, तो इतना बड़ा वैसे नहीं है, फिर बस पार्टी वार्टी कर लो। तो वो वाला होटल सही रहेगा, अपने क्लब भी साथ में ही है, रात को पार्टी करके सीधा होटल में जाओ, गाड़ी ले जाने की जरूरत ही नहीं। और ये स्ट्रीट मार्केट भी हार्डली 300-400 मीटर ही है अपने होटल से, तो कुछ खाने पीने भी आना होगा मिल जाएगा। इंडियन रेस्टोरेंट तो नहीं है ना?
नहीं।
नहीं है इंडियन रेस्टोरेंट तो कोई नहीं है भाई, तो वही अपना ही दाल चावल वगैरह बना लेंगे या रोटी बना लेंगे, कमरा तो बड़ा है ही आराम से।
देखते हैं फिर चलते हैं भाई, वो ही ले लेते हैं। एक मैंगो शेक ढूंढते हैं जरा, मैंगो शेक मिल जाएगा वो पी के फिर जाते हैं। नारियल तो मिल रहा है भाई, ये रहा सामने, मैंगो नहीं दिख रहा लेकिन यहाँ पे मुझे। ये स्टोर है भाई, पानी भी हमारा खत्म पड़ा है तो एक पेटी ले लेते हैं पानी की और कुछ फ्रूट्स वगैरह ले लेते हैं, देखते हैं। फ्रूट्स है ही नहीं इनके पास तो यार, यहाँ तो राशन वाशन मिल रहा है सिर्फ, नहीं है भाई फ्रूट्स, ये सब है यहाँ तो। पानी की तो पेटी होगी खैर, वो तो कोई शक नहीं है। और ये देखो क्वालिटी वॉल्स भी मिलती है यहाँ पे, मेरे को तो खानी है ये आलमंड खाऊंगा आज मैं, आलमंड बादाम या ना ये नहीं खा रहा मैं, बेल्जियम चॉकलेट, चलो यही ले लेते हैं। तुम कौन सी ले रहे हो? कॉर्नेटो लो। पेटी तो दिख नहीं रही भाई, तो ऐसा करता हूँ दो बोतलें ले लेता हूँ, काफी रहेगी अपने लिए, डेढ़ डेढ़ लीटर की है ये। चार पानी की बोतलें, दो आइसक्रीम, एक लाख का बिल बन गया सीधा, मतलब यहाँ के पाँच सौ रुपए के आसपास। सही में भाई कुछ है नहीं इस शहर में इतना खास, फ्यूल स्टेशन वगैरह, सैमसंग का शोरूम, ये सब तो है, बट वैसे कुछ इतना चहल पहल नहीं दिख रही मुझे। नॉर्मल बस वही है अपना, पार्टी शाड़ी करो, बैलून में उड़ो और भग जाओ। फिर तो परसों मैं नहीं रुकूंगा शायद यहाँ, कल कल बस करते हैं यहाँ पे, और परसों फिर विएंटियन चलते हैं। एक दिन क्यों फालतू वेस्ट करना, वैसे ही बहुत दिन एक्स्ट्रा लगा दिया हमने। लो जी लो, मिल गया है मैंगो शेक की दुकान, अच्छे से आम लग रहे हैं। Hello, two mango shake, mango juice with milk, okay milk milk, हाँ मिल्क एंड शुगर, ओके। ये क्या बिक रहा है भाई यहाँ पे? चीकू है क्या? हाँ चीकू ही लग रहे हैं मेरे को तो। ये सेब है और ये क्या है पता नहीं, खरबूजा होगा। वैसे देखा जाए ना ये सिटी का सेंटर होना चाहिए, क्योंकि सारी दुकानें वुकानें यहीं पे ही है भाई। ये देखो, तो इधर ही अपना वैसे गेस्ट रूम मिल सकता है, बट वो ये महंगा मिलेगा। एक किलोमीटर ही है, गाड़ी अपने पास है ही भाई, आ जाएंगे, पैसा बचाते हैं आज, है ना। दो रातों के लिए भी लूंगा तो भाई तेरह सौ रुपये में मिल जाएगा, और यहाँ लूंगा तो ढाई तीन हजार के कम नहीं मिलेगा एक दिन का। तो कोई नहीं, पैसा बचा लेंगे, पार्किंग का भी दिक्कत नहीं है वहाँ पे, बस मैंगो शेक पीते हैं और वहीं चेकिंग करते हैं सीधा। बढ़िया लग रहे हैं आम तो यार। लो जी लो, मैंगो शेक तैयार। वही छोटी छोटी थैलियों का पैकेट बना रखा होता है इन्होंने, उसी में गिलास डाल देंगे। ये देखो पिंक सा है ना, तो इस तरह से भाई पूरे लाओस में ऐसा ही था भाई, बॉर्डर से लेके अभी तक हम यहाँ वैंग वीएंग में आ चुके हैं, दोनों जगहों पे यही पेमेंट कर दिया भाई। बीस हजार का एक है, चालीस हजार के दो, तो ठीक है काफी। सौ रुपए का एक पड़ा मोटा मोटा। हम्म। अच्छा है भाई, मजेदार। लो जी लो, वापिस यहाँ पे आ गए हैं। अभी सोहन गया है वाईफाई का पूछने, क्योंकि मैंने वाईफाई नहीं देखा था। वाईफाई लिखा तो है बट चलता है या नहीं चलता वो देखना पड़ेगा। चलो भाई वाईफाई तो अच्छा है, तीस चालीस एम बी पी स्पीड आ रही है, अपना काम बन जाएगा। और मोबाइल नेटवर्क भी आ रहे हैं यहाँ पे फुल, तो वाईफाई काम नहीं करा तो मोबाइल नेटवर्क से हो जाएगा। वो जा रही है आंटी जी चाबी लेने के लिए। हमारा है सेवन नंबर विला, ये रहा, और जस्ट साथ में पार्किंग, तो सात नंबर के लिए पार्किंग, आठ वाले के लिए उधर। बट ये जो है छह नंबर, इसके लिए कहाँ होएगी? <laughs> कोई नहीं, इनके लिए है ये सामने। हमने कब्जा लिया बिल्कुल पास में ही, ताकि कुछ भी निकालना हो बैग वैग तो सीधा निकाले और अंदर। मजेदार। ये शहर तो फिर रहने लायक और ज्यादा सही है, अगर यहाँ इंडियन रेस्टोरेंट हो ना तो बंदा मस्त आ सकता है आठ दस दिन घूमने के लिए। हाँ Two beds two beds two bed
เอา เอาเตียงคู่บ่
two bed bed come come कौन सा है ये दिखाओ। टू बेड्स यही था मेरे ख्याल से सात नंबर ही। No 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 two two beds हाँ हाँ हाँ। चलो भाई मैं ला रहा हूँ उधर। चलो तुम।
पहले देख तो भाई है।
हाँ हाँ। चलो। सात नंबर नहीं था भाई, वो दूसरा था, दो बेड वाला। तो गाड़ी वहीं लगाता हूँ, चलो। यही है भाई, तीन नंबर है शायद से अपना। हाँ यही है भाई, चलो। एसी वेसी चला लेते हैं। कहाँ से चलेगा? हाँ ओके ओके थैंक यू चलो भाई, बाकी इस वाले ब्लॉग के लिए इतना ही रखते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye as always तीखे रास्तों पे नहीं पड़ना फीका। बाय।